नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है arpit और आज के इस वीडियो के अंदर हम फिजिकल एजुकेशन के चैप्टर योग को पढ़ने वाले हैं। तो दोस्तों हम देखते रहिए इस वीडियो को और इस वीडियो के अंदर हम कुछ बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को भी यहाँ पर सॉल्व करने वाले हैं। तो आज के इस वीडियो के अंदर हम लेटेस्ट सिलेबस के अनुसार योग चैप्टर को पढ़ेंगे और साथ ही बहुत सारी इमेजेस के माध्यम से मैं आपको इस चैप्टर को पढ़ाऊंगा, तो बहुत ही आसानी से आपको चैप्टर समझ में आ जाएगा। और साथ ही हम इस चैप्टर के अंदर कुछ important MCQ, short answer question, long answer question, practice questions को भी सॉल्व कर लेंगे, तो बिल्कुल कंप्लीटली आपका चैप्टर क्लियर हो जाएगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो आइए अब हम स्टार्ट करते हैं unit three of the physical education. तो यूनिट थ्री है योग, और यार ये बहुत ही कमाल की यूनिट है और हमारे डे टू डे लाइफ में भी इसका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। तो आपके सिलेबस में ये तीन टॉपिक्स हैं जिनको हमें यहाँ पर पढ़ना है। पहला है importance and meaning of yoga, second है introduction to Ashtanga yoga and third introduction to yogic क्रियाएं। तो सबसे पहले एक बेसिक सा इंट्रोडक्शन मैं आपको दे देता हूँ योग का। तो यार आपने अपने आसपास योग को होते हुए देखा होगा और 21 जून को हर साल इंटरनेशनल योग डे मनाया जाता है 2015 से। जो हमारे भारत के प्रधानमंत्री जी हैं श्री नरेंद्र मोदी जी, उन्होंने यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के अंदर ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ सितंबर 2014 को ये प्रस्ताव रखा था और उसके बाद 2015 से इंटरनेशनल योग डे मनाया जा रहा है। इसको ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जून को इसलिए मनाया जाता है क्योंकि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर के अंदर ये जो ट्वेंटी फर्स्ट जून रहता है ये लॉन्गेस्ट डे रहता है। ये आपने ज्योग्राफी में ज़रूर से पढ़ा होगा। अब आते हैं हम सीधा योग की डेफिनेशन पे। तो यार योग एक संस्कृत शब्द युज से बना है जिसका मतलब होता है ज्वाइन करना या यूनियन। और ये जो योग है बेसिकली ये यूनियन है किस चीज़ का, ये यूनियन है इंडिविजुअल सेल्फ का डिवाइन या फिर यूनिवर्सल स्पिरिट से, और इसी को हम योग को बोलते हैं। मॉडर्न एरा की हम बात करें तो मॉडर्न एरा में स्वामी विवेकानंद जी ने योग को इंट्रोड्यूस किया था वेस्टर्न वर्ल्ड से, और इनकी एक बहुत ही फेमस स्पीच है 1893 में जो इन्होंने दी थी शिकागो के अंदर वर्ल्ड पार्लियामेंट ऑफ रिलीजन में, और इसके अंदर इन्होंने योग का परिचय वेस्टर्न वर्ल्ड से करवाया था। और आज आप देखते हैं कि पूरे विश्व में योग को प्रैक्टिस किया जाता है। कुछ इंपॉर्टेंट बेनिफिट्स मैं आपको बता देता हूँ योग के डेली लाइफ में। पहला है रिड्यूस मेंटल टेंशन। तो अगर आपको यार टेंशन रहती है तो आप योग करेंगे तो सारी टेंशन उड़न हो जाएगी। आपकी जो डिजीज़ है इसको प्रिवेंट करता है, क्योर करता है, बॉडी को एकदम ब्यूटीफाई कर देता है, ग्लोइंग बना देता है, आपकी सेल्फ अवेयरनेस को इंक्रीज़ करता है, स्पिरिचुअल डेवलपमेंट होता है आपका, फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ जाती है और स्ट्रेस एंड एंजाइटी क्या होती है ये तो <laughs> आपको पता भी नहीं चल पाएगा। तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा होते हैं यार योग के। और अगर आपसे परीक्षा में पूछा जाता है what are the various benefits of yoga, तो आप ये सारे पॉइंट ज़रूर से वहाँ पर लिख के आइएगा।
बढ़ते फिर हम आगे और आपसे अगर पूछा जाता है कि योग का इम्पोर्टेंस क्या है, क्या महत्व है योग का, तो फिर आप उसको इस तरह से डिवाइड कर सकते हैं, physical, social, mental and spiritual. तो फिजिकल बेनिफिट क्या होता है योग का, कि आपको फिजिकली प्योर कर देता है। देन उसके बाद डिजीज़ को प्रिवेंट करता है, बॉडी को ब्यूटीफाई करता है। अगर आप योग करते हो तो आपका पॉस्चर जो रहता है बॉडी का एकदम करेक्ट रहता है। देन उसके बाद मसल्स का डेवलपमेंट होता है, फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ती है, हार्ट, लंग्स, इंटरनल सारे ऑर्गन स्वस्थ रहते हैं। सोशली आपको ये फ़ायदा होता है कि आपको सोशल क्वालिटीज़ डेवलप होती है, क्योंकि योग जब आप करते हैं तो बहुत सी बार आप बहुत से लोगों के साथ मिलकर योग करते हैं तो एक सोशल रिलेशनशिप भी बढ़ती है। मेंटल अपनों ने देख ही लिया कि बिल्कुल आपको कहीं कोई मेंटल दिक्कत, टेंशन, एनजाइटी नहीं होगी, आपका कंसंट्रेशन और विल पावर बढ़ेगा। देन स्पिरिचुअल डेवलपमेंट मतलब क्या होगा, आपकी जो मेडिटेटिव पावर है वो बढ़ेगी, आप मॉरली और ज़्यादा स्ट्रांग होंगे, एथिकली आप स्ट्रांग होंगे और एकदम पीस ही आपको प्रोवाइड करेगा। देन बढ़ते हम आगे, सेकंड जो अपना है वो है इंट्रोडक्शन टू द योग के जो एलिमेंट्स हैं, अष्टांग योग। तो यार देखो, योग एक कंटिन्यूस प्रोसेस है, ये एक प्रक्रिया है और इसके अंदर टोटल एट स्टेप्स होते हैं। मतलब अगर आपको योग प्रैक्टिस करना है तो आपको इन एट स्टेप्स को फॉलो करना पड़ेगा, तब आप अपनी इंडिविजुअल सेल्फ को डिवाइन बीइंग से कनेक्ट कर पाएंगे, है ना। ये अपनों ने देखा था कि योग का मतलब क्या होता है, जब हम इंडिविजुअल सेल्फ को डिवाइन बीइंग, है ना, मतलब जिस भी बॉडी में हम मानते हैं, जिस भी ईश्वर, गुरु, पीर, जिसमें भी हम मानते हैं, अगर हमें उसके साथ यूनिफाई करना है, एक मेंटल पीस अगर हमें चाहिए तो हमें इन आठ स्टेप्स को फॉलो करना पड़ेगा। तो ये जो आठ स्टेप्स है इसको महर्षि पतंजलि ने डेवलप किया था, जो कि आज से कई सौ साल पहले इन्होंने ये जो कंसेप्ट है वो अपनी किताब योग सूत्र में दिया था। तो ये आठ एलिमेंट्स बिल्कुल आपको लाइन से याद करने रहेंगे। यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धर्म, ध्यान, समाधि। तो इसको लाइन से याद रखिएगा। सबसे पहला आ जाता है यम। तो यम मतलब क्या होता है, ये पहला लिम्ब है अष्टांग योग का। और यम के अंदर आपके पास पांच प्रिंसिपल्स आते हैं जो कि आपको ध्यान रखने होते हैं एंड इससे आपका पर्सनल और स्पिरिचुअल डेवलपमेंट होता है। तो क्या पांच चीज़ें आपको ध्यान रखनी है? पहला है अहिंसा। अहिंसा मतलब किसी को हार्म नहीं पहुंचाना है। सत्य मतलब सच बोलना है। अस्तेय मतलब कभी भी चोरी चकारी नहीं करना है। ब्रह्मचर्य मतलब जो आपके अंदर एनर्जी है उसका पॉजिटिव यूटिलाइजेशन करना है। अपरिग्रह मतलब किसी भी चीज़ को पजेस नहीं करना है। अब एक एक करके हम इंडिविजुअली भी इसको देख लेते हैं। अहिंसा जो कि हमारे प्यारे बापू जी ने यहाँ पर प्रमोट की थी, है ना, तारक मेहता वाले बापू नहीं, ये जो हमारे नेशनल, जो हमारे फादर ऑफ नेशन है उन्होंने, श्री महात्मा गांधी जी ने। तो जो अहिंसा है इसका मतलब होता है क्या, प्रैक्टिस काइंडनेस टुवर्ड्स अदर्स। तो किसी के भी खिलाफ आपको वायलेंस नहीं करना है, विद्रोह नहीं करना है, सबके प्रति आपको प्यार से रहना है, भले वो एनिमल्स हो या कोई ह्यूमन बीइंग हो।
देन इसके बाद सेकंड आता है सत्य। तो आपको रिफ्रेन करना है फ्रॉम डिसऑनेस्टी, है ना, डिसऑनेस्टी से रिफ्रेन करना है और एकदम लिव करना है आपको अपनी लाइफ को एकदम इंटीग्रिटी के साथ, सत्य निष्ठा के साथ आपको अपने जीवन को व्यतीत करना है। और अगर आप अपनी लाइफ में ऑनेस्ट रहेंगे तो डेफिनेटली यार आप पॉजिटिव फील करेंगे और कभी भी दिमाग में कोई टेंशन नहीं आएगा। अस्तेय मतलब नॉन स्टीलिंग, कभी भी चोरी चकारी नहीं करनी है, क्योंकि अगर आप चोरी चकारी करते हैं तो इससे डेफिनेटली कहीं ना कहीं आप मेंटली डिस्टर्ब हो जाते हैं और पकड़े गए तो भाई साहब पुलिस सजा लग देगी। देन फोर्थ है ब्रह्मचर्य, मतलब वाइज यूज ऑफ एनर्जी। तो आपके अंदर जो एनर्जी है, जो आपकी ताकत है, उसको आपको पहचानना है और उसका पॉजिटिव यूटिलाइजेशन करना है, उसको नेगेटिव डायरेक्शन में नहीं मोड़ना है अगर आपको एक अच्छी लाइफ जीनी है तो। अपरिग्रह मतलब नॉन पोजेशन, है ना। नॉन पोजेशन मतलब क्या होता है? Happy with what you have. तो जितना आपके पास है उससे खुश रहे, संतुष्ट रहे। अगर आप संतुष्ट रहेंगे तो यार खुशी खुशी जीवन में रहेगी। तो ये था अपने पास पहला एलिमेंट और उसके सब पार्ट्स। सेकंड आ जाता है अपने पास नियम। तो नियम क्या होता है? नियम ये सेकंड एलिमेंट है अष्टांग योग का और it deals with the manner in which we interact with ourselves and internal world. अब हम खुद से कैसे इंटरेक्ट करते हैं, हमारी खुद के प्रति क्या इमेज है, उसको हम नियम बोलते हैं, है ना। यम में हम क्या करते हैं, बाहर वालों से इंटरेक्ट करते हैं। नियम में हम अपने पर्सनल रूल्स बोलते हैं ना, नियम, अपने खुद के नियम। तो यहाँ पर क्या होता है कि अगर आप इन नियम को फॉलो करते हो तो इससे आप अपने बिहेवियर को रेगुलेट कर पाओगे और जो भी एनर्जी आपने यम से जनरेट करी थी वो नियम के थ्रू आप कंजर्व कर पाओगे, हार्नेस कर पाओगे। तो अब इसमें भी पांच एलिमेंट्स हैं, इनको अपने को ध्यान रखना है। पहला आ जाएगा सोच। तो सोच मतलब क्या होता है? स्वच्छता, ठीक है। सो आपको external as well as internal purity की आवश्यकता रहती है। एक्सटर्नली तो हम जनरली प्यूरिफाई हो जाते हैं, लेकिन internal purity is very important, ठीक है। तो एक्सटर्नल और इंटरनल प्योरिटी के कंसेप्ट को ही सोच बोला गया है। तो मतलब आपको क्या है, अपने दिमाग से भी सारा जो कचरा है उसको बाहर करना है और अपने जो शरीर पर कचरा है उसको भी साफ करना है, मतलब डेली आपको स्नान करना है। देन सेकंड है संतोष। संतोष मतलब कंटेनमेंट, ठीक है। So not desiring more than what one has earn through honest labour, ठीक है। तो जितना आपने अपने खुद की मेहनत से कमाया है उसमें ही आप संतोष करना सीखिए, उसमें ही आप संतुष्ट होइए, ठीक है। क्योंकि अगर चादर से बाहर अगर आप पैर पसारेंगे तो डेफिनेटली आपको दिक्कत ही आएगी। और इसका मतलब ये भी होता है कि आपको मेंटेन करना है एकदम कामनेस ऑल द टाइम, है ना। हर जीवन के हर एक क्षण में आपको एकदम काम रहना है। तप या ऑस्टेरिटी मतलब क्या होता है? तो ये थर्ड नियम है आपका, और इसके अंदर होता है कि आपके अंदर एक वो ज्वाला है, आपके अंदर एक वो पावर है जिससे आप हंगर, प्यास, कोल्ड, हीट, इन सभी को सहन कर पाओ, है ना। तो ये सहन करने की आपके पास पावर रहनी चाहिए, पेशेंस रहना चाहिए। सेल्फ एजुकेशन, जीवन के हर एक पड़ाव में आपको अपने आप को एजुकेट करते रहना है। कभी भी जो आपकी सेल्फ एजुकेशन है वो रुकना नहीं चाहिए। ईश्वर परिधान, है ना। तो भले ही आप भगवान में मानो न मानो, लेकिन एक कोई ऐसी शक्ति रहती है जिससे आपको डेफिनेटली पीस मिलती है, और उस शक्ति को हमेशा अपनों से दूर मत जाने दो, है ना। उसको प्रीच करते रहो एंड uh, वो जो बिहेवियर है वो आपके स्पीच में, आपकी बॉडी के थ्रू रिफ्लेक्ट भी होना चाहिए। तो ये थे अपने पास पांच एलिमेंट्स ऑफ नियम। अब आ जाता है नेक्स्ट आसन। तो आसन मतलब होता है एकदम कंफर्टेबल पोस्चर मेंटेन करना ever lasting period of time के लिए, एंड ये आपकी बॉडी को बैलेंस प्रोवाइड करता है। और यहाँ से क्या होता है, आपका जो बेसिक स्ट्रक्चर ह्यूमन बॉडी का वो भी एकदम मेंटेन रहता है। सो ये होता है आसन। आपने बहुत सारे तरीके आसन देखे होंगे, ताड़ासन, वज्रासन, सुखासन, शवासन, है ना। तो उसके आप एग्जाम्पल यहाँ पर मेंशन कर दीजिएगा। और मुझे बताइएगा कि यहाँ पर ये जो मोहतरमा है वो कौन सा आसन कर रही है, कमेंट बॉक्स में बताना। नेक्स्ट आ जाता है प्राणायाम। सो प्राणायाम दो शब्दों से मिलकर बना है, प्राण प्लस आयाम। प्राण मतलब क्या होता है, आपकी श्वास, है ना, आपकी सांस, ब्रीदिंग, और आयाम मतलब कंट्रोल। तो जब आप अपनी ब्रीदिंग पर कंट्रोल हासिल कर लेते हो तो उसको हम प्राणायाम बोलते हैं, है ना। जैसे कपालभाति, अनुलोम विलोम, भ्रामरी, उद्गीत, शीतली प्राणायाम, जैसे यहाँ पर ये मोहतरमा शीतली प्राणायाम कर रही है। सो, जो यार आपकी प्राण है वो बेसिक है टू द लाइफ, है ना। अगर आप श्वास लेना बंद कर दोगे तो आपका काम तमाम हो जाएगा। तो अगर आप इस सांस पे कंट्रोल पा लेते हो तो यार फिर आप डेफिनेटली और बहुत सारी चीज़ों पे यार आराम से कंट्रोल पा पाते हो। देन हठ योग के अनुसार अगर हम देखें तो बहुत सारे प्राणायाम होते हैं ना, आप इनमें से किसी का भी एग्जाम्पल लिख सकते हैं, जैसे सूर्यभेदी, उज्जाई, शीतकारी, शीतली, भस्त्रिका प्राणायाम, है ना, मूर्छा। तो ये बहुत सारे तरीके के प्राणायाम रहते हैं। इसमें कुछ तीन पार्ट्स और भी रहते हैं, वो मैं आपको बताऊंगा, रेचक, कुंभक क्या है। बढ़ते हैं फिलहाल हम आगे। तो प्रत्याहार क्या होता है? प्रत्याहार मतलब होता है विड्रॉल ऑफ सेंस, ठीक है। ये योग की नेक्स्ट स्टेज है। हमने यम, नियम, आसन, इनको प्राणायाम, इनको फॉलो कर लिया। इसके बाद हम प्रत्याहार करेंगे, मतलब हम क्या करेंगे, बिल्कुल एकदम कंफर्टेबल पोजीशन में बैठ गए हैं और उसके बाद हम विड्रॉल ऑफ सेंसेस, जितने भी एक्सटर्नल सेंसेस है उससे हम अपने आप को विड्रॉ कर लेंगे। तो ये है फिफ्थ स्टेज। सिक्स्थ है अपने पास धरना, तो इसमें हम कंसंट्रेशन मेंटेन करने की कोशिश करेंगे। तो ये जो स्टेज है इसके अंदर हम क्या करते हैं, हम एकदम अपने आप को कंसंट्रेट करते हैं, या तो दोनों आईब्रोज के बीच में या बिल्कुल माइंड के ये जो अपना सिर है, फोर हेड है, इसके बीचों बीच में, तो वहाँ पर हम कंसंट्रेशन जमाने की कोशिश करते हैं। फिर ध्यान क्या होता है, ये एक स्टेट ऑफ मेडिटेशन है जिसके अंदर क्या होता है, ये कोई ऐसी टेक्निक नहीं है, इसके अंदर बेसिकली ये एक ऐसा स्टेट ऑफ माइंड है जहाँ पर आप बाहर की सारी चीज़ों से अपने आप को काट लेते हो, एकदम आपके दिमाग में शांति रहती है, स्टिलनेस रहती है, कोई थॉट नहीं रहता है। तो इस वाली कंडीशन को हम ध्यान या फिर मेडिटेशन बोलते हैं। बहुत सी बार आपने सुना होगा ना कि हमें डेली मेडिटेशन करना चाहिए, तो मेडिटेशन आप तभी सक्सेसफुली कर पाओगे जब आपने आगे की छः स्टेप्स को फॉलो किया हो, ठीक है। होता है ना, हम एक दो दिन मेडिटेशन करते हैं, सर कुछ फ़ायदा नहीं हो रहा है, वो फ़ायदा तभी होगा जब आगे के स्टेप्स को फॉलो किया होगा।
लास्ट आ जाता है समाधि, जिससे हम बिल्कुल वो जो योग है है ना, उसको कम्प्लीटली हम प्रैक्टिस कर पाएंगे अगर हम समाधि वाली स्टेज में पहुंच गए। तो ये एक ऐसी एबिलिटी है बॉडी की जहाँ पर हमारी बॉडी यूनाइट हो जाती है, इंडिविजुअल बीइंग यूनाइट हो जाता है उस डिवाइन बीइंग से, तो उस स्टेज को समाधि बोलते हैं। तो ये अष्टांग योग है, ठीक है। इसको लाइन वाइज ही याद रखना है और लाइन वाइज एक एक सीढ़ी अगर आप चढ़ते जाओगे तो फिर आप इस योग को प्रैक्टिस कर पाओगे। उम्मीद है अब आपको योग वाला कंसेप्ट क्लियर होगा कि योग क्या होता है। योग मतलब सिर्फ अकेला योग कुछ नहीं होता है, योग आठ स्टेप्स का एक यूनिफिकेशन है, है ना। जब आप इन आठ स्टेप्स को इंटीग्रेट करते हो तो वो योग कहलाता है, है ना। वरना आसन, प्राणायाम, ध्यान, ये सब उसका एक पार्ट है, है ना। बहुत सी बार आपसे पूछ लिया जाता है वाइवा में कि योग और आसन में क्या डिफरेंस है, तो आप आराम से बता सकते हैं कि सर आसन तो थर्ड स्टेप है योग की और योग के अंदर टोटल आठ स्टेप्स होती है, ठीक है। तो अगर आपको समझ में आ गया हो तो लाइक का बटन जरूर से दबाना। बढ़ते फिर हम आगे, लास्ट अपना इंट्रोडक्शन टू योगिक क्रिया। तो हमारी बॉडी को इंटरनल एक्सटर्नल प्यूरिटी, क्लीनलीनेस की इंपॉर्टेंस रहती है ना, रिक्वायरमेंट रहती है। एंड जनरली हम बाहर तो साबुन वाबुन लगा के क्लियर हो जाते हैं, लेकिन जो अंदर की क्लैरिटी है वो हम योगिक क्रियाओं से ऑब्टेन कर सकते हैं। टोटल छः क्रियाएं हैं। पहली आ जाती है नीति, मतलब नेजल क्लीनिंग, नाक को साफ करना। धरती, धारती मतलब होता है स्टोमक क्लेंजिंग, अपने स्टोमक को, पेट को साफ करना। वास्ती मतलब इंटेस्टाइन को साफ करना, जो हमारी आते हैं। देन नौली क्रिया, जिसमें हम हमारी जो पेट की जितनी भी वो अंदर की है ना आते रहती है, उनको हम एब्डोमिनल मसाज करते हैं। देन त्राटक क्रिया मतलब ब्लिंकलेस गेजिंग, जैसे यहाँ पर ये जो मोहतरमा है ना, ये त्राटक क्रिया कर रही है, जहाँ पर एक मोमबत्ती जला रखी है और बिल्कुल कंटिन्यूस आपको उसको देखते रहना है बिना पलक झपकाए। और कपाल भाती, जो कि आपने देखा ही होगा, है ना, मैं करके भी आपको बता देता हूँ, है ना। तो इस प्रकार से कपालभाति क्रिया जाता है, जहाँ पर आपके लंग्स और फ्रंटल लोब का प्योरिफिकेशन होता है। तो बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं देखना है, बस इनके नाम आपको याद रखना है छः के छः के। देन क्या बेनिफिट्स होते हैं, तो बहुत सारे डिजीज़ आपकी ओवरकम हो जाती है अगर आप योगिक क्रियाएं करते हो। देन आपकी हार्मनी क्रिएट होती है, बैलेंस क्रिएट होता है, है ना, बॉडी एकदम सिस्टम प्यूरिफाई हो जाता है और आपकी जो कार्य करने की क्षमता है वो भी बढ़ जाती है। तो इसको अपने को ध्यान रखना है। अब एक छोटा सा मैं आपको अपडेट दे देता हूँ कि यार अभी एक बहुत ही कमाल का ऑफर चल रहा है अनअकैडमी के प्लस पर, और जहाँ पर अगर आप प्लस का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको फ्लैट ट्वेंटी परसेंट का ऑफ यहाँ पर देखने को मिलेगा। ये बहुत ही ज़्यादा लिमिटेड पीरियड ऑफर है, तो आप ज़रूर से इसको अवेल कीजिएगा। और प्लस का फ़ायदा ये है कि यहाँ पर एकदम स्ट्रक्चर्ड वे में आपके कोर्स को कंप्लीट किया जाता है, नोट्स आपको प्रोवाइड किया जाता है, भारत के टॉप एडुकेटर्स आपको यहाँ पर पढ़ाते हैं और आपके डाउट सॉल्व हो जाते हैं, बिल्कुल ऑफलाइन क्लास जैसा माहौल यहाँ पर बन जाता है, आपके दोस्त बनते हैं। तो यार डेफिनेटली एक बहुत ही कमाल की चीज़ है। और अगर आप स्ट्रक्चर्ड वे में अपनी तैयारी करना चाहते हैं परीक्षा की, वो भी बहुत ही नॉमिनल चार्ज में, तो डेफिनेटली आप अनअकैडमी को का प्लस सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। और अगर आप मेरा चैनल का जो नाम है उसको यूज़ करते हैं, मतलब हमारा जो कोड है अनलॉक कोड, वो है चैनल का नाम APpedia, तो आपको ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट यहाँ पर मिल जाएगा। तो लिंक्स डिस्क्रिप्शन में यूज़ कीजिएगा code APpedia for twenty percent off.
बढ़ते अब हम आगे कुछ क्वेश्चंस को देख लेते हैं। राइटर कौन है योग सूत्र का? तो मैंने आपको बताया था महर्षि पतंजलि। कंपोनेंट्स ऑफ योग कितने हैं? आठ कंपोनेंट्स है या आठ है ना एलिमेंट्स हमने पढ़े थे। Then not part of यम, सबसे पहले हमने पढ़ा था यम, तो यम का पार्ट क्या नहीं है? तो सत्य परिग्रह स्तेय तो है लेकिन संतोष नहीं है, वो नियम का था। देन उसके बाद uh, आठ लिम्ब ऑफ अष्टांग योग का एट्थ लिम्ब कौन सा है? सबसे लास्ट में आती है समाधि, so option number C. Then following is not a body building आसन, तो किससे बॉडी आपकी नहीं बनेगी? शवासन है ना, वो तो एक कामिंग आसन है, रिलैक्सिंग आसन है। कितनी योगिक क्रियाएं हैं? तो टोटल छः योगिक क्रियाएं हैं। आप सब, आपको उन सभी का नाम मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है। Dharna is the concentration of mind, दिमाग का कंसंट्रेशन है। ट्रू फॉल्स बताना है। पॉजिटिव हेल्थ का मतलब होता है फ्रीडम फ्रॉम डिजीज, तो बिल्कुल भाई साहब डिजीज से फ्रीडम, तो ये होती है positive health, true. Then non is the yogic breathing pranayama, प्राण पर आयाम, प्राण पे कंट्रोल, ठीक है, तो option number C. Then true false बताना है। The term asana means sitting in a particular posture, comfortable and could maintain steadily for a long time, सही बात है, ये आसन की डेफिनेशन ही, तो इट इज़ ट्रू। आप कुछ long answer short answer questions देख लेते हैं। तो पहला प्रश्न पूछा गया है कि कौन से एपिक्स में और एंशिएंट संस्कृत टेक्स्ट में आपको योग का मेंशन मिलेगा? तो रामायण, महाभारत, उपनिषद, यहाँ पर आपको मिल जाएगा योग का मेंशन। योग का मतलब क्या होता है? तो योग हमने देखा ही था, है ना, संस्कृत शब्द युज से डिराइव किया गया है। यूनियन इसका मतलब होता है और यूनिफिकेशन होता है किसका? Physical, mental, intellectual, spiritual aspects of human being का। लॉन्ग आंसर क्वेश्चन जो मैंने आपको पहले बताया था कि प्राणायाम और उसके तीन पार्ट्स कौन थे, तो प्राणायाम की डेफिनेशन आपको लिखनी है सबसे पहले, फिर तीन पार्ट्स इसके होते हैं ना। प्राणायाम कैसे आप श्वास लेते हो, पूरक सबसे पहले इनहेल करना, फिर कुंभक मतलब उसको रिटेन करना, है ना, आप खुद प्रैक्टिकल करके देखो, सांस लेना, फिर उसको रोक के रखना, फिर उसको छोड़ देना, छोड़ने को बोलते हैं रेचक। तो इस तरह से तीन पार्ट्स होते हैं प्राणायाम के। उम्मीद है आपको ये वाला लेक्चर अच्छा लगा होगा।
तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपके कोई भी डाउट्स हो, सवाल या सुझाव हो तो उसको आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। दोस्तों आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा क्योंकि इससे हमें और भी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है आपके लिए वीडियोज़ बनाने के लिए। सब्सक्राइब बटन के पास बने एक बेल आइकन को आप जरूर से दबा दीजिएगा ताकि हमारी चैनल की लेटेस्ट नोटिफिकेशंस आपसे मिस ना हो। तो दोस्तों धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।